हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको मीनोपॉज आने के बाद अब ये टेंशन हो रही है कि क्या मीनोपॉज से मेरी सेक्सुअल लाइफ भी अफेक्ट होगी, क्या मेरे मूड चेंजेस होंगे, क्या मुझे नींद आने में समस्या आएगी, या और ऐसी क्या प्रॉब्लम्स आएंगी जो मीनोपॉज के बाद मुझे फेस करनी पड़ेगी। तो मैं dr. sushila saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको मीनोपॉज से आने वाली संबंधित समस्याओं के बारे में चर्चा करने जा रही हूँ। मीनोपॉज एक नॉर्मल स्टेज है लाइफ की। जैसे ही मीनार्के होता है, यानी कि महीना आना शुरू होता है, फिर रेगुलर महीने आते रहते हैं और जैसे आप 50 साल की उम्र के आसपास पहुंचते हैं तो आपके महीने आना बंद हो जाते हैं। तो मीनोपॉज एक नॉर्मल अपनी लाइफ का एक स्टेज है जो कि आना ही आना है, लेकिन मीनोपॉज से डरने की ज़रूरत नहीं है। मीनोपॉज में कुछ एक चीज़ें होती है कि जो अपने को परेशान कर सकती हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट, जो सबसे कॉमन समस्या मीनोपॉज में आती है, वो सबसे ज़्यादा आती है मूड चेंजेस होना, यानी कि मूड स्विंग्स होना, यानी कि चिड़चिड़ापन, इरिटेशन, घबराहट, चक्कर, ये सारी कुछ चीज़ें बढ़ जाती हैं। किसी किसी को डिप्रेशन की शिकायत भी हो जाती है। तो ऐसी चीज़ों के लिए यदि आपको मूड चेंजेस आ रहे हैं, मूड स्विंग्स आ रहे हैं, तो आप योगा और मेडिटेशन अपनी लाइफस्टाइल में ऐड कर सकती हैं। और योगा और मेडिटेशन के बाद भी यदि आपको इनसे आराम नहीं मिल रहा है, आप किसी gynecologist से या साइकोलॉजिस्ट से मिलकर अपनी समस्या डिस्कस कर सकती हैं और उससे रिलेटेड मेडिसिन आप ले सकती हैं। मेडिसिन से ये चीज़ें काफ़ी हद तक कंट्रोल की जा सकती हैं और इनमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट भी मिलता है। दूसरे एक कॉमन सवाल होता है कि क्या मीनोपॉज आने के बाद सेक्सुअल लाइफ भी डिस्टर्ब होगी? कह सकते हैं कि डिस्टर्ब होगी, बट यदि आप ये समझ लें कि क्या प्रॉब्लम्स आने वाली है और उसको कैसे मैनेज किया जाए, तो हो सकता है कि मीनोपॉज आपके लिए एक बून साबित हो। यानी कि जैसे ही मीनोपॉज आता है तो डेफिनेटली आपका प्रेगनेंसी होने का डर दिमाग से चला जाता है, तो आप काफ़ी हद तक फ्री हो जाते हैं। दूसरा, ईस्ट्रोजन की कमी और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का लेवल बढ़ जाता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन सेक्सुअल डिज़ायर को बढ़ाता है, तो जैसे ही आपका सेक्सुअल डिज़ायर बढ़ता है तो डेफिनेटली आप सेक्सुअल लाइफ को ज़्यादा एंजॉय कर सकते हैं। बट सेक्सुअल लाइफ को एंजॉय करने में जो प्रॉब्लम सामने आएगी, वजाइनल ड्राइनेस होने के कारण हो सकता है आपको इंटरकोर्स करने में समस्या आए, तो उसके लिए आप वजाइनल लुब्रिकेशन यूज़ कर सकती हैं। ईस्ट्रोजन सप्लीमेंट क्रीम्स आती हैं, उनको आप वजाइना में यानी कि, अ, लोकल एरिया में आप लगा सकती हैं और इसके साथ ही आप पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइजेज साथ में कर सकती हैं। तो वेजाइनल लुब्रिकेशन और ईस्ट्रोजन ऑइंटमेंट यूज़ करने से आपका वेजाइना का जो ड्राइनेस है वो चला जाएगा, तो आप कंफर्टेबली इंटरकोर्स कर पाएंगे और सेक्सुअल लाइफ को एंजॉय कर पाएंगे।
टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ने के साथ ही साथ किसी किसी लेडीज़ को फेशियल हेयर्स का एक्स्ट्रा ग्रोथ सामने देखने को मिलता है, यानी कि ये भी कॉमन सवाल आता है मीनोपॉज लेडीज़ का कि मेरे दाढ़ी के जैसे बाल आने लगे हैं या मूछों जैसे बाल आने लगे हैं। तो ये कॉमन समस्या है। इसका इलाज जैसे आ, बाकी लेडीज़ करती हैं नॉर्मली, जैसे आप वैक्सिंग करवा सकते हैं या आप थ्रेडिंग करवा सकते हैं, ये करवा सकते हैं जो कि कॉस्मेटिक प्रोसीजर है। आने को नहीं रोक सकते क्योंकि ईस्ट्रोजन का लेवल कम होने के साथ ही साथ टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ता है और टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ने के कारण ही आपके दाढ़ी मूछ वाले बाल आने लगते हैं। टेस्टोस्टेरोन का बढ़ना एक तरीके से बून भी होता है, किसी थोड़ी हड्डियां आपकी कमज़ोर जो हो जाती है ईस्ट्रोजन की कमी के कारण, वो टेस्टोस्टेरोन को सपोर्ट करता है। दूसरा, ये आपकी सेक्सुअल डिज़ायर को भी बढ़ाता है। इसके साथ ही ये भी सवाल पूछा जाता है कि क्या मेरी स्किन का जो लस्टर है, चमक है, वो चली जाएगी? तो थोड़ा तो मीनोपॉज आने के बाद ईस्ट्रोजन का लेवल कम होता है तो डेफिनेटली स्किन की लूजनेस थोड़ी बढ़ जाती है, थोड़ी झुर्रियाँ आने लगती है और थोड़ा लस्टर कम हो जाता है। उसके लिए आप आइसोफ्लेवन वाली डाइट आप यूज़ कर सकती हैं, पानी आप ज़्यादा पीजिए और कुछ कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स होते हैं वो आप करवा सकती हैं, जैसे कि बोटॉक्स का इस्तेमाल हो गया या और भी कुछ फेस लिफ्ट जैसे कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स होते हैं जो आप करवा सकती हैं। इसके अलावा एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या आइज़ को भी मीनोपॉज इफेक्ट करता है? मीनोपॉज एज सच आइज़ को इफेक्ट नहीं करता है। एजिंग प्रोसेस होता है जिसमें कि विज़न जैसे कि प्रेस बायोपिया यानी कि पास की नज़र कमज़ोर होना नॉर्मल सी बात है जो फोर्टीज़ के बाद हर इंसान में देखी जाती है। उसके लिए आप नियर ग्लासेस आप यूज़ कर सकते हैं, विच इज़ रूटीन थिंग, तो उसके लिए ऐसे घबराहट चिंता करने की बात नहीं है। इसके अलावा ही दांतों की भी समस्या हो सकती है, तो अगर आप अच्छी कैल्शियम वाली डाइट लेती हैं तो आप अपने मसूड़ों को और दांतों को मजबूत बना सकती हैं और उन प्रॉब्लम्स को काफ़ी हद तक कम कर सकती हैं। कुछ लेडीज़ का सवाल होता है कि क्या मेरा वज़न बढ़ जाएगा? तो वज़न बढ़ने का हार्मोन से कोई ज़्यादा रिलेशन नहीं होता है। हाँ, डेफिनेटली अगर आप जैसे जैसे एज बढ़ती है तो आपकी फिजिकल एक्टिविटी कम हो जाती है तो आपके वज़न बढ़ने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। लेकिन यदि आप योगा, मेडिटेशन और एक्सरसाइज करती हैं और अपने डाइट को कंट्रोल रखती हैं तो वेट गेन को काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है। और एक सवाल और पूछा जाता है कि क्या मीनोपॉज आने के बाद मेरी याददाश्त कमज़ोर हो जाएगी या मैं चीज़ें भूलने लग जाऊंगी? तो it is a part of not the menopause, कि मीनोपॉज का हिस्सा नहीं होकर एजिंग प्रोसेस का हिस्सा होता है। जैसे जैसे इंसान की उम्र बढ़ती है उसके ब्रेन की जो सेल्स होती हैं उनमें डीजनरेशन यानी कि थोड़ा थोड़ा रिग्रेशन शुरू हो जाता है और भूलने की प्रवृत्ति नॉर्मली शुरू हो जाती है। कई लोगों को अल्जाइमर डिजीज़ होती है जिससे कि फॉरगेटफुलनेस होती है।
और थोड़ी सी थकान हो सकती है, थोड़ा एजिंग प्रोसेस की वजह से चीज़ों को इधर उधर रख दिया, समय पे जगह पर नहीं रखा, तो ये सारी चीज़ें इस चीज़ को ऐड करती हैं भूल भुलैया को। तो ये सब चीज़ें थोड़ी सी मैनेज की जा सकती हैं कि यदि आप चीज़ों को जगह पर रखती हैं या आप डायरी और नोटपैड में लिख कर रखती हैं कि कौन सी चीज़ कब करना है, कौन सा काम कब करना है, तो उसको मैनेज किया जा सकता है। बट हाँ, डेफिनेटली ख़त्म नहीं किया जा सकता क्योंकि एजिंग प्रोसेस को हम नहीं बदल सकते। मीनोपॉज के लिए हम ज़रूर आपको मेडिसिन दे सकते हैं, सपोर्ट दे सकते हैं, काउंसलिंग दे सकते हैं। एजिंग को हमें एज ए बोन ही लेना चाहिए क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है हमारा एक्सपीरियंस भी बढ़ता है, ज़िंदगी का अनुभव बढ़ता है और हम ज़िंदगी में टेंशन वाले फ्री टेंशन वाले एरिया से निकल चुके होते हैं और अब ज़िंदगी को एंजॉय करने का समय आ चुका होता है। तो एंजॉय your menopause. और यदि और कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे ज़रूर पूछ लीजिए। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।